हाय एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। तो GP Rating करना है तो मैं आज top four colleges in GP rating course के लिए 2023 अपडेट आप लोगों के सामने ला रहा हूँ। तो टॉप फोर कॉलेजेस में पहला है ग्रेट ईस्टर्न ले लीजिए, सेवन आइलैंड ले लीजिए। तो great eastern institute of maritime studies और दूसरी तरफ है seven island, uh, institute of maritime training institute, SIMT जिसे कहा जाता है, जहाँ पर एक तरफ ये लोनावला में है, दूसरी तरफ ये खोपोली में है, जो कि मुंबई और पुणे के बीच में पड़ता है। मैं दोनों कॉलेजेस में गया हूँ, यहाँ तो मैंने सेमिनार भी लिया है। दोनों कॉलेजेस अपनी अपनी शिपिंग कंपनी है, इंडियन शिपिंग कंपनी है। मैं शिपिंग कंपनीज कैसी हैं इनके अलग से वीडियोस बनाऊंगा, वो भी आपको देखने चाहिए। बट फिलहाल अगर आपको यहाँ पर जाना है, आपको हंड्रेड परसेंट placement मिलेगा, fees हाई है, एजुकेशन लोन मिलेगा क्योंकि स्पॉन्सरशिप लेटर देंगे आपको, बट साथ और साथ में हंड्रेड परसेंट placement की गारंटी भी देंगे। बट यहाँ पर जाने के लिए आपके पास आईटीआई होना ज़रूरी है। और अगर इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए और बाकी दोनों कॉलेज के बारे में बताने वाला हूँ, तो आपको हमारी GP Rating Guidance Series जो कि merchant navy decoded website पर अवेलेबल है, वो पूरी की पूरी सीरीज देखिए, आपको सारी जानकारी मिलेगी फ्रॉड्स के बारे में, ओपन सीडीसी के बारे में, कौन सा कॉलेज बढ़िया है, कौन सा घटिया है, किसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किसका फॉर्म कैसे भरें, क्यों भरें, हर जानकारी लेटेस्ट अपडेट्स आपके पास आते रहेंगे। भैया फॉर्म आ गया है, फॉर्म चलने जाने वाला है, भर दो, एवरीथिंग, राइट। नीचे के दो कॉलेजेस हैं, नूसी गोवा और टी एस रहमान कॉलेज। ये दोनों बहुत पुराने कॉलेज हैं GP Rating के लिए, इनका भी नाम चलता है हिंदुस्तान में GP Rating के लिए। और यहाँ पर अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ करी है उसके बेसिस पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन दोनों कॉलेजेस के लिए आपके पास आईटीआई होना ज़रूरी है। और यहाँ का कैंपस placement कैसा है इसका भी बहुत जल्दी मैं वीडियो बना के आप लोगों के लिए डालूंगा। बट ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड कॉलेजेस हैं, बट इनका इंटरव्यू निकालना, इनका टेस्ट निकालना इज़ नॉट ईजी। और उसके लिए अगर आप इन चारों कॉलेज की तैयारी कर रहे हैं तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि merchant navy decoded website पर जहाँ हज़ारों mariners, third engineers, fourth engineers, deck side के लोग, ई टी ओज जो जी एम ई करना चाहते हैं, ई टी ओ करना चाहते हैं, आई एम यू सी टी करना चाहते हैं, जहाँ हमारे कोर्सेज ले रहे हैं, मैं आप लोगों के लिए भी ऑनलाइन कोर्स लेकर आया हूँ, जहाँ पर आपके पास एप्टीट्यूड कैसे पढ़ा जाए, मैथ्स कैसे पढ़ा जाए, पूरे के पूरे प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज, सारे के सारे वीडियोस हैं जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। दस घंटे कंटेंट लगभग इंग्लिश का भी उसमें आने वाला है। उसके अलावा आपको कॉलेज में क्या पढ़ाया जाएगा वो सब रहेगा। और साथ में अगर आप कल को GP Rating से इंजीनियर ऑफिसर बनना चाहते हैं उसके भी कोर्सेज हैं। तो GP Rating फाउंडेशन एक कोर्स है, GP Rating अचीवर एक कोर्स है, GP Rating to UKC officer जो कि आने वाले कोर्सेज हैं वो अलग-अलग कोर्सेज हैं। बट ये सब कोर्सेज आ रहे हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, देखिए, एनालाइज कीजिए। कोई डाउट आता है हमें ईमेल कीजिए team merchant navy decoded at the rate Gmail dot com पे, या फिर व्हाट्सएप कीजिए इस नंबर के ऊपर, हम आपकी हर क्वेरी का आंसर देंगे। और हाँ, अगर आप Instagram पे तो मुझे फॉलो करना ना भूलें, at chief engineer Praneet. Take care, bye.